हरि इच्छा बलवान। एक बार भगवान विष्णु गरुड़ जी पर सवार होकर कैलाश पर्वत पर जा रहे थे। रास्ते में गरुड़ जी ने देखा कि एक ही दरवाजे पर दो बारातें ठहरी थीं। मामला उनकी समझ में नहीं आया। फिर क्या था, पूछ बैठे प्रभु से। गरुड़ जी बोले, प्रभु ये कैसी अनोखी बात है कि विवाह के लिए कन्या एक और दो बारातें आई हैं। मेरी तो समझ में कुछ नहीं आ रहा। प्रभु बोले, हाँ, एक ही कन्या से विवाह के लिए दो अलग अलग जगह से बारातें आई हैं। एक बारात पिता द्वारा पसंद किए गए लड़के की है और दूसरी माता द्वारा पसंद किए गए लड़के की है। यह सुनकर गरुड़ जी बोले, आखिर विवाह किसके साथ होगा? प्रभु बोले, जिसे माता ने पसंद किया और बुलाया है उसी के साथ कन्या का विवाह होगा। भगवान की बातें सुनकर गरुड़ जी चुप हो गए और भगवान को कैलाश पर पहुंचाकर कौतूहलवश पुनः वापस उसी जगह आ गए जहां दोनों बारातें ठहरी थीं। गरुड़ जी ने मन में विचार किया कि यदि मैं माता के बुलाए गए वर को यहाँ से हटा दूं तो कैसे विवाह संभव होगा। फिर क्या था, उन्होंने भगवत विधान को देखने की जिज्ञासा के लिए तुरंत ही उस वर को उठाया और ले जाकर दूर समुद्र के एक टापू पर रख आए। ऐसा कर गरुड़ जी थोड़ी देर के लिए ठहरे भी नहीं थे कि उनके मन में अचानक विचार दौड़ा कि मैं तो इस लड़के को यहाँ उठा लाया हूँ, पर यहाँ तो खाने पीने की कोई व्यवस्था नहीं है। ऐसे में इस निर्जन टापू पर तो यह भूखा ही मर जाएगा और वहाँ सारी बारात मजे से छप्पन भोग का आनंद लेगी। यह कतई उचित नहीं है। इसका पाप अवश्य ही मुझे लगेगा। मुझे इसके लिए भी खाने का कुछ इंतजाम तो करना ही चाहिए। यदि विधि का विधान देखना है तो थोड़ा परिश्रम तो मुझे करना ही पड़ेगा। और ऐसा विचार कर वे वापस उसी स्थान पर शादी वाले घर में फिर से आ गए। इधर कन्या के घर पर स्थिति यह थी कि वर के लापता हो जाने से कन्या की माता को बड़ी निराशा हो रही थी, परंतु अब भी वह अपनी जिद पर अडिग थीं। इसलिए उन्होंने कन्या को एक बड़ी सी टोकरी में बिठाकर ऊपर से फल फूल मेवा मिष्ठान आदि सजाकर रख दिया, जिसमें कि वर पक्ष को देने के लिए भोजन सामग्री रखी गई थी। माता द्वारा उस टोकरी में कन्या को छिपाकर भेजने के पीछे उनकी ये मंशा थी कि वर पक्ष के लोग कन्या को अपने घर ले जाकर वर को खोजकर उन दोनों का ब्याह करा देंगे। माता ने अपना यह भाव किसी तरह होने वाले समधी को भी सूचित कर दिया। अब संयोग की बात देखिए, आंगन में रखी उसी टोकरी को जिसमें कि कन्या की माता ने फल मेवा मिठाई से भरकर कन्या को छिपाया था, गरुड़ जी ने देखा कि उसमें खाने का सामान है, तो संयोग से उसी टोकरी को उठाया और लेकर उड़ गए।
उस टोकरी को ले जाकर गरुड़ जी ने उसी निर्जन टापू पर, जहाँ पहले से ही वर को ले जाकर बिठा रखा था, जाकर मिठाई वाली टोकरी को वर के सामने रख दिया। इधर भूख के मारे व्याकुल हो रहे वर ने जैसे ही अपने सामने फल मेवा मिठाई से भरी टोकरी को देखा तो बाज की तरह उस पर झपटा। उसने टोकरी से जैसे ही खाने के लिए फल आदि निकालना शुरू किया तो देखा उसमें सोलह श्रृंगार किए हुए वह युवती बैठी है जिससे कि उसका विवाह होना था। गरुड़ जी यह सब देखकर दंग रह गए। उन्हें निश्चय हो गया कि हरि इच्छा बलवान है। फिर तो शुभ मुहूर्त विचार कर स्वयं गरुड़ जी ने ही पुरोहिताई का कर्तव्य निभाया। वेद मंत्रों से विधि पूर्वक विवाह कार्य संपन्न कराकर वर वधु को आशीर्वाद दिया और पुनः उनके घर पहुंचाया। उसके बाद प्रभु के पास आकर सारी बात बताई और प्रभु पर अधिकार समझकर प्यार से बोले, प्रभु आपने अच्छी लीला करी, सारा ब्याह कार्य हम ही से करवा लिया। भगवान भी गरुड़ जी की बातों को सुनकर मंद मंद मुस्कुरा रहे थे। कहानी।